गुड मोर्णिंग कैसे हो कल वो मैटर के बारे में बताया था कि what is matter समझ में आ गया होगा characteristic of matter के बारे में बताया थे और physical nature के बारे में बताया थे और उस पर आपको हमने question भी दिया था उमीन है आपको समझ में आ गया होगा आज mainly तुम discuss करोगे state of matter और evoperation के बारे में तो कोई भी matter जो exist करता है तुमारा या तो आपके NCRT में जो आपका level है वो तीन ही state परना है sodile liquid और gas लेकिन matter जो है five state में exist करता है बात में बताएंगे दो state का क्या नाम है और उसमें क्या होगता है तो कोई भी matter जो है कि किस state में वो exist करेगा mainly दो चीपर depend करता है तुमारा पहला उस particle के बीच में gap कितना है distance कितना है और वही distance decide करता है तुमारा force of attraction between the two particle ठीक है और दूसरा होता है तुमारा kinetic energy तो ये दो चीज़ों है मिलके क्या करता है decide करता है कि कोई भी matter किस state में रहेगा समझ में आया आगे बरहें ध्यान से देखो ये state of matter में तुमको देखो पहला आता है solid state हमने क्या बोला कि कोई भी matter का जो state होगा वो किस आवस्था में पाया जाएगा वो depend करता है दो चीज़ पर हमने बताया एक दो particle के बीच में distance कितना होता है और कल ही हमने बताया था कि कोई भी matter होता है चाहे वो छोटा या बरा हो they are made up of teeny particles उसको material कहा जाता है जब उसका chemical analysis पर होगी तो उसी को atom कहा जाता है तो वो बात कीजी है ठीक है तो कोई भी अगर matter कहते हो कि छोटा है या बरा है तो इसका मतलब यह नहीं समझे ना कि उसमें जो particle है उसका size बरा या छोटा होगा more or less हर matter में particle का size एक ही होता है अगर वो बरा इसलिए matter है क्योंकि उसमें number of particle जादे है कोई अगर matter छोटा इसलिए है क्योंकि उसमें number of particle काम है अब वो जो particle होता है उसके बीच में क्या distance है दो particle के बीच में space क्या है distance क्या है दूसरा उसकी kinetic energy ये दोनों मिलके decide करता है state of matter तो देख लो क्या करता है solid state अगर आओगे तो तो क्या करता है solid state में क्या होता है दो particle के पीच में distance कम होता है तो जब distance कम होगा तो force of attraction क्या होगा जादे होगा उसके चलते क्या होता है देखो उसका safe definite हो जाता है ब्यान से देखना safe definite होगा distinct boundaries होगा and fixed volume होगा that is इसी के चलते क्या होता है negligible compressibility होता है उसको अब प्रेस नहीं कर सकते हो तो ये solid का state का क्या है ये significant character है उसका safe भी fix होगा volume भी fix होगा rigid होगा और उसको compress आप easily नहीं कर सकते हो अगर suppose करो अगर आप pressure देते हो force उस पर apply करते हो तो वो solid broken हो जाता है लेकिन उसके safe volume में कोई change नहीं आएगा ठीक है उसी तरीके से देखो काता है liquid state में अब देखो यहाँ पर क्या करता है have no fixed safe but have fixed volume ध्यान से देखना यहाँ पर safe क्या होता है fix नहीं होता है liquid में लेकिन volume क्या होगा fix होगा आप किसी भी container में liquid को रखो तो उस container का जो safe होगा वो safe बन जाता है उस liquid का लेकिन उस liquid का volume उतना ही रहेगा अगर आप छोटा container लेते हो suppose करो आप इस type का container ले तो जितना इसकी capacity हो उतना ही liquid आवेगा तो safe क्या होता है मालोग कोई cylindrical ले ले तो इस तरीके से ताब देखो इसका safe change हो गया लेकिन volume उसका क्या रहेगा fix होता है और ये थोड़ा सा इसको complex कर सकते हो अब यहाँ पर ध्यान से देखना जैसे इसे solid से liquid जा रहे हो तो क्या हो रहा है दो चीज हो रहा है solid में space कम होता है particle के बीचे में इसलिए उसका safe fix होता है volume fix होता है वो rigid होता है liquid में क्या होता है थोड़ा सा space बर जाता है तो जैसे ये space बरहेगा तो क्या होगा पार्टिकिल का थोड़ा सा काइनिटिक एनर्जी बर जाता है ठीक है तो जैसे काइनिटिक एनर्जी बर हेगा तो क्या होगा उसका सेप थोड़ा सा चेंज हो जाता है ठीक है तो यहां देखो क्या करता है और लिक्विड में सबसे बड़ा characteristic क्या होता है liquid flow यह हमेशा flow एक ही दिशा में flow करेगा ठीक है क्या होगा change shape so they are not rigid but can we क्या बोलोगे उसको fluid बोला जाता है fluid का मतलब होता है to flow कोई चीज़ अगर flow होता है तो वैसे substance को वैसे matter को क्या बोलते हो fluid बोला जाता है जैसे तुम्हारा liquid हो गया gas हो गया इसको fluid कहा जाता है solid को आप fluid नहीं कह सकता है solid flow नहीं कर सकता है उसी तरहीं देखो gaseous state में आँ तो कहता है gases are highly compressible as compared to the solid and liquid ध्यान से देखो यहाँ पर क्या कहता है gases होता है highly compressible होता है उसको press कर सकते हो का है तो gas में जो particle होता है उस particle के बीच में क्या होता है gap जादे होता है तो gap जादे होगा तो उस particle का kinetic energy होगा और हर particle को क्या होता है freedom होता है to move anywhere जिसके चलते उसका कोई shape नहीं होता है और easily उसको आप compress कर सकते हो क्योंकि दो particle के बीच में क्या है gap जादे है मेरी बास समझ रहे हो तो gases देखो किया होता है जब कहीं भी gas को expose करते हो तो चारों तरफ फाइलता है क्यों? क्योंकि उसकी kinetic energy particle का जादे होता है उसको freedom होता है to move anywhere liquid में क्या होता है? kinetic energy होता है लेकिन उसको freedom नहीं होता है to move anywhere लिक्विड पाटिकिल क्या हुआ, मूव एक ही दी सामें करेगा, इसलिए उसको fluid कहा जाता है, ठीक है, अब यहाँ पर क्या आता है, कि कोई भी state of matter है, तो उसको आप change कर सकते हो, वो interchangeable होता है, solid से liquid, liquid से gas, या gas से फिर liquid, या liquid से फिर solid बना सकते हो, तो यह दो चीज़ पर depend करता है, एक temperature पर depend करता है, दूसरा pressure पर depend करता है, तो थोड़ा सा देखो, क्या करता है, effect of change of temperature, तो थोड़ा सा common sense लगा हो दिमाग में, कोई भी matter को आप अगर heat देते हो, तो क्या होगा, वो heat कौन गेन करेगा, वो particle गेन करेगा, जब kinetic energy बढ़ेगा, तो क्या होगा, वो particle एक दूसरे से अवे होगा, तो जैसी अवेगा, अगर वो solid है, तो liquid में change होगा, और heat दे रहे हो, तो liquid से क्या बन जाता है, गैस बन जाता है, तो यह temperature, देखो क्या कहता है, on increasing the temperature of solid, the kinetic energy of the particle increases, अब कोई भी solid object है, अगर उसको आप heat देते हो, तो जैसी heat दो गई, यह heat गेन करेगा, तो उसका particle का क्या होता है, kinetic energy बढ़ने लगता है, तो यह solid क्या होगा, liquid में convert हो जाएगा, और heat दे रहे हो, तो फिर यह क्या हो जाएगा, gas में बदल जाएगा, तो यहाँ पर देखो क्या करता है, the particles start vibrating with the greater speed, the energy supplied by heat overcome the forces of the attraction between the particles, अब देखो यहाँ पर क्या होता है, कोई भी solid है, यह सपोचकर दो पार्ट, इस दो पार्ट के बीच में क्या होता है, force of attraction होता है, each and every particle क्या होता है, to attract the other particle, जिसके चलते हुए एक साथ राता है, मेरी बार समझे रहे हो, लेकिन जब अगर आप heat देते हो, तो क्या होता है, इस दो पार्ट के बीच में जो force है, तो अब पार्ट के बीच में क्या होगा, energy बढ़ेगा, तो यह force overcome होगा, तो जैसे overcome होगा, तो यह force से अगर heat जादे आ गया, तो क्या होगा, यह दो पार्ट के बीच में जो force of attraction है, वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, तो पार्ट के बीच में क्या होगा, move करना शुरू कर देगा, तो वही यहाँ पे कहता है, कि पार्ट के लिए start vibrating with the greater speed, the energy supplied by heat overcome the force of attraction between the part के, जिसे यह ऐसे है, मालो तो अब यहाँ पर दो finger के बीच में जो force of attraction है, ऐसे है ना, अब यह इसको तुम तोरना चाहते हो, तो कब तूटेगा, पहले तो क्या करोगे, जितना force है, उतना force अप्लाई करो, तो उस सारा force जो आप अप्लाई कियों कहां गया, इसको तूरने में, अब इससे जब जादे होगा इस force तभी यह क्या होता है, अलव हो जाता है, तो वही चीज़ यहाँ पर करता है, कि energy supplied by the heat overcome the force of the attraction between them, अब देखो, अब देखो, क्या कहता है, the particle leave their fixed position and start moving more freely, क्यों होता है, वो जो force of attraction है, तो आप बाहर से heat दे रहे हो, तो उस particle का kinetic energy बढ़ते जा रहा है, जिसके चलते यह force से जादे force हो जाता है, तो particle का force तूट जाता है, अब यह particle में क्या होता है, यह freedom हो गया, यह move करना सुरू कर देगा यह, ठीक है, तो वही कहता है, कि the particle leave their fixed position and start moving more freely, अब देखो, क्या होता है, अगर आप solid को heat देते हो, temperature बढ़ाते हो, तो क्या कहता है, now solid melt and is converted to a liquid, क्या होगा, solid से वह liquid बन जाएगा, अब यहां पर क्या कहता है, कि वह solid से जो liquid बनता है, तो एक minimum temperature दोगे तब न, वह जो particle के बीच में, जो force of attraction है, उस attraction को overcome करोगे तब न, उससे जादे force लगाओगे तब ही है न, मेरी बास समझे रहो, तो वह जो energy जो आप दे रहे हो, तो वह तो energy कहाँ खर्च हो जा रहा है, उस force of attraction को overcome करने में, तोरने में खर्च हो जा रहा है, इसलिए देखोगे temperature increase नहीं करता है, ध्यान से देखो, क्या करता है, the minimum temperature at which a solid melt to become liquid, at the atmospheric pressure is called its melting point, उसी को melting point कहा जाता है, और उसको fusion भी बोला जाता है, ध्यान से देखना, जैसे देख लो, melting point of ice जो होता है, 273, यह Kelvin हो जाता है, तुम्हारा यह point 15 है, यह fraction में है, और उसको अगर Celsius में तो रोगे, तो वो क्या हो जाएगा, zero degree C हो जाएगा, तो zero degree C पर क्या होता है, तुम्हारा वो solid जो है, water जो है, तुम्हारा वो ice क्या होता है, melt करना सुरू कर देता है, ठीक है, अब देखो क्या करता है, when solid melt, its temperature remain the same, so where does the heat energy go, यह question है, ध्यान से देखो क्या करता है, जब कोई solid melt करता है, melt कैसे करेगा, आप heat दोगे तब न, तो जब heat आप दिये, तो वो heat क्या होता है, वो solid का temperature नहीं बढ़ता है, लेकिन वो melt करने लगता है, तो actually वो आपका temperature कहां खर्च हो जाता है, उस force of attraction को overcome करने में, उसको तोरने में आपका वो energy क्या होता है, खर्च हो जाता है, इसलिए यहाँ पर कहता है, कि जब वो solid melt होता है, तो इस temperature remain the same, अगर आप से यह पूछता है, कि वो heat आपने supply किया, तो वो heat कहां गया, वो solid का temperature क्यों नहीं बढ़ रहा है, तो जवाब क्या दोगे, कि वो जो supplied heat था, वो कहां खर्च हो गया, to overcome the force of attraction between the two particles, ठीक है, अब देखो, यहाँ पर दिया है answer, heat gets used up in the changing the state, by overcoming the force of the attraction between the particles, वो heat कहां खर्च हो गया, जहां से देखो, क्या करता है, overcoming the force of attraction between the particles, वहाँ खर्च हो गया, याद रहेगा, अब देखो, as this heat energy is absorbed by eyes, without showing any rise in the temperature, तो वो जो temperature को क्या होता है, क्योंकि वो इस ice का temperature तो बारा नहीं, लेकिन वो melt कर शुरू हो गया, तो गया कहां temperature, तो उसी temperature को कहा जाता है, hidden या latent कहा जाता है, latent का मतलब होता है, hidden energy, ठीक है, ता आब देखो, यहाँ पर क्या करता है, the amount of the heat energy that is required to change 1 kg of the solid into liquid atmospheric pressure at its melting point is known as the latent heat of the fusion, या latent heat of the melting भी का सकते हो, कोई solid है, आप उसको heat दे रहा हो, तो देखो कि जब heat दोगे, तो उस solid का देखो कि temperature नहीं बारता है, मेरी बारत समझे रहो, तो वो सारा temperature कहां जा रहा है, वो hidden है, वो उस दो पार्टील के बीच में, जो force of attraction उसको तोरने में खर्च हो रहा है, तो वो hidden होता है, तो हर solid का क्या होता है, latent heat of fusion अलग-अलग होता है, जब तक उतना temperature नहीं दोगे, तो वो melt करना शुरू नहीं करता है, तो हर solid का अपना-अपना characteristics, हर का melting point क्या होता है, अलग-अलग होता है, clear होए है, अब देखो क्या कहता है, particle in water at zero degree, zero degree Celsius का मतलब, अगर Kelvin में लोगे तो कितना हो जाएगा, 273, हमेशा याद रखना, अगर Kelvin को अगर क्या बोलते हैं, zero degree C में लाना है, तो उसमें minus 2 से 73 कर दो, अगर Celsius को convert करना है Kelvin में, तो उसमें plus कर दो to 173, मेरी बास समझ रहे हो, जिसे ये 2 से 73 Kelvin जो होता है, is called to होता है, zero degree C, ठीक है, अब ये कैसे होता है, इसमें minus क्या कर दिये, दूसरे 73, तब तब ने ये आया, मालो अगर कोई कहता है, ये 100 degree C है, Celsius है, इसको Kelvin में तोरो, तो इसमें क्या कर देना, पलस दूसरे 73 जोड देना है, तो ये is called to हो जाएगा, 373 Kelvin हो जाएगा, हमेशा ये याद रखना, ये question पोच्पा है, तो देखो क्या करता है, पार्ट के लिए वाटर at 0 degree C, have more energy, as compared to the पार्ट के लिए इन आइस, at the same temperature, याद रहेगा, क्योंकि वो जो आप heat देते हो, तो तो सारा heat करा होगा, hidden हो गया, तो वो दो पार्ट के लिए फ्रिली मूफ कब करेगा, जब वो जो force of attraction है, तो वो force of attraction जब तक तूटेगा नहीं, तो जैसे तूटना शुरूआ तो वो solid क्या हो गया, liquid में convert होना शुरू हो गया, तो अब वो liquid में जो particle आवेगा, तो solid के particle से उसका energy क्या हो जाएगा, kinetic energy जदे हो जाएगा, यह यहाँ पर खाता है, particle in water at 0 degree C have more energy, as compared to the particle in ice at the same temperature, clear होए है, आगे बने, अब देखो, क्याता है, temperature at which a liquid start boiling, at the atmospheric pressure is known as its boiling point, boiling is a bulk phenomena, अब वो liquid देखो, क्या होता है, gas में convert होगा, तो फिर उस liquid को आप क्या करते हो, heat देना सुरू करते हो, तो अब उस liquid के बीच में जो particle है, वहाँ भी तो force of attraction है, तो जब वो force of attraction जब तक नहीं तूटेगा, तो वो water vapor में convert, नहीं होगा, boil करना सुरू नहीं करेगा, तो जब तक आप heat दे रहे हो, क्या हो रहा है, तो उस force, उस water को heat दे रहे हो, तो उस force को तोरने में energy खर्च होते जला जारा है, और जैसे ही वो energy तब क्या होता है, water boil करना सुरू कर देता है, तो वहीं चीज़ कहता है, देखो, क्या कहता है, the temperature at which liquid start boiling at the atmospheric pressure, is known as its boiling point, and boiling is a bulk phenomena, यहां पर bulk phenomena मतलब समझे रहो, कि वो water का जो उपर का layer है, सबसे पहले वही boil करता है, भैपर बनता है, तो वो total का होगा, beach का नहीं होगा, इसलिए इसको कहा जाता है, bulk phenomena, अब देखो, यहां पर क्या कहता है, water vapor at 373, यहां पर देखो, एक सुनना जादे हो गया, अब देखो, 373 केल्विन, को अगर Celsius में तो रोगे, तो हमने क्या बोला था, उसमें 273 माइनस कर दो, 273, तो क्या आ जाएगा, 100 से, तो कहता, water vapor at 100 degrees, 373 have more energy, than the water at the same temperature, यह चीज समझ रहे हो कि नहीं, क्या ही कहना चाहरा है, जैसे देखो हम क्या बोल रहे हैं, मालू यह liquid है, यह water है आपका, ठीक है, अब यहाँ पे, जो पाटकिल के बीच में, जो काइनिटी के एनर्जी है, जो भी काइनिटी के एनर्जी होगा, ठीक है, अब यहाँ देखो, आपने यह heat देना शुरू किया, अब ही जब तक 100 degrees C नहीं होगा, तो यह boil करना शुरू नहीं करेगा, बल्क फने होगे ना कहला बोले, यह जो कंटेनर का जो open surface, तो यह total water boil करेगा, यह नहीं होगा कि 20 से करेगा, इसलिए इसको कहा जाता है, बल्क फेन होगे ना, अब मालो आप heat दे, जैसे 100 degrees C temperature आया, तो अब क्या होगा, यह boil करना शुरू कर देगा, जैसे काइनिटी के इनर्जी बरहेगा, तो दो particle के बीच में space भी बरहेगा, ठीक है, तो अब वो क्या होता है, भैपर बन के निकलना, शुरू हो गया, तो अब यहाँ पर क्या आता है, यह भैपर का जो particle है, और यह water का particle, किसमें energy जादे होगा, अरे भैटा, इसमें भैपर के particle में energy जादे होगा, ने, in compression to the particle of the water, जैसे वो solid cell liquid बना था, तो solid के compression में क्या होगा, water particle का energy जादे होगा, वही चीज यहाँ पर यह बोल रहा है, भ्यान से देखना, confused मत होना, क्या करता है, water vapor at 100 degree C, have more energy, than water at the same temperature, water के compression में किसका kinetic energy जादे होगा, vapor का होगा, ठीक है, अब देखो, एक आता है, तुम्हारा sublimation कहता है, यह change of state directly from solid to gas, without changing into the liquid state, बहुत सा matter होता है, वो directly क्या होता है, solid से gaseous state में चला जाता है, without converting into the liquid, तो उस process को कहा जाता है, sublimation, और ठीक उसके उल्टा होता है, deep position देखो, direct change of gas into the, to the solid without changing the liquid, तो उस process को क्या बोलोगे, deep position कहा जाता है, clear है, अब देखो, एक तो effect of temperature, क्या किया, state of matter के, state को change करता है, due to the temperature, दूसरा आता है, देखो, effect of the change of pressure, अब यहाँ पर pressure को देख लो, अब यह उल्टा होगा, अगर gas molecule पर pressure, क्योंकि दो molecules के बीच में space जा दे, pressure दोगे, तो देखो, pressure दिए, तो molecules के बीच में distance कम होते चला जाएगा, तो वो liquid बन जाएगा, और pressure दो, distance और कम हो गया, क्या होगा, वो solid बन जाता है, तो यह pressure और temperature क्या होता है, responsible होता है, to change the state of the matter, तो यहाँ पर क्या करता है, applying pressure and reducing temperature, can liquefy gases, जिसे परह होगे, CNG होता है, compressed natural gas, LPG जो बोलते हो, liquefied petroleum gas, क्या होता है, वो gas होता है, उसको अब pressurize करके क्या करते हो, liquid में convert कर देते हो, तो यहाँ पर दो चीज होता है, देखो, pressure apply करते हो, जिसके चलते, उसका temperature क्या होता है, reduce होना शुरू कर देता है, temperature reduce होने का मतलब क्या होगा, उस particle का kinetic energy, कम होना शुरू होता है, जिसके सलते, space भी कम होता है, तो देखो, अब उसका example दिवा देखो, solid carbon dioxide is stored under the high pressure, known as dry ice, उसी को dry ice कहा जाता है, देखो, it convert directly to gaseous state, on decrease of the pressure to one atmosphere, और one atmosphere का मतलब होता है, 1.01 into 1025 Pascal, PA का मतलब pressure का unit होता है, without coming into the liquid state, दूसरा देखो, eave operation परना तुमको, देखो, क्या कहता है, phenomena of changing of the liquid into the vapor, at any temperature, below its boiling point, is called eave operation, ध्यान से देखना हम क्या बोल रहे है, कोई भी liquid, अगर वो भापर में convert होता है, और उसके boiling point से कम ही, जैसे water का boiling point क्या होता है, 100 degrees, अगर उस 100 degrees से कम पर ही, वो अगर भैपर बनने लगता है, तो उसी process को कहा जाता है, eave operation, क्या बोलोगे, ध्यान से फिर से देखो, क्या कहता है, phenomena of change of a liquid into vapor, at any temperature, below its boiling point, हमेशा याग रखना है, below its boiling point कहता है, जिसे अगर water से भैपर बनाते हो, तो आप temperature 100 degree दोगे तब ही है न, तो उसको आप eave operation नहीं कहोगे, eave operation का मतलब होता है, कोई भी liquid का जो boiling point होता है, उसके नीचे ही अगर boiling point है, और वो भैपर बनना सुरू हो जाए, अब क्यों वो भैपर बनता है, वो आगे पर होगे, अब यहाँ पर देखो एक चीज दिये हुआ है, cycle आपका, जिसे solid है देखो, fusion, embed करके liquid बना, solidification देख लो, अगर liquid से solid बन जाता है, फिर देखो, solid से direct without liquid, तो sublimation, gas से sublimation, solid से यहाँ पर भी sublimation दिया, लेकिन इसको क्या बोलोगे, deposition, उसी तरीके से देख लो, liquid से gas बनना, vaporization कहा जाता है, और gas से अगर liquid बनता है, तो उसको condensation कहा जाता है, याद रहेगा, gas से अगर liquid बनेगा, तो that is known as condensation, liquid से अगर gas बनता है, तो vaporization, तो हमेशा याद रखना, e-operation और vaporization में फर्क है, e-operation जब भी होगा, below the boiling point of that particular liquid, vaporization जब भी होगा, तो जब तक उसका boiling point नहीं आवेगा, तब तक वो भैपर में formation नहीं होगा, ठीक है? अब देखलो, यहाँ पर यह इब भी होपरेशन जो होता है, काता है, रेक्ट अप इब भी होपरेशन जो increase करता है, या decrease करता है, तो कुण-कुण से factor पर depend करता है, पहला देखो क्या करता है, and increase of the surface area, actually क्या होता है, इब भी होपरेशन प्रोसेस भी होता है, उस surface फेनोमेना होता है, container का मुँँ जितना बड़ा होगा, क्या होगा, इब भी होपरेशन उत्मा जादी होगा, ओपरेशन बताते हैं कैसे होता है, दूसरा देखो क्या करता है, increasing temperature, तीसरा होता है decrease in humidity, और चौथा है तुफ़ा increase in wind speed, अब यहाँ पर देखो क्या होता है, इससे सपोज करो, यह container है, यह देखो, यह लिख वे हैं, क्या होता है तुम्हारा, यहाँ पर जो particle है, whatever the kinetic energy, यहाँ के particle के kinetic energy क्या होता है, थोड़ा जादे होता है, तो कि उपर है surface हेरी आप है, अब यह क्या करता है देख लो, surrounding से energy ले ले लेता है, जिसके चलते इसका kinetic energy बढ़ जाता है, ठीक है, अब यह थोड़ा सा इधर से भी लेगा, यह और यह जैसी kinetic energy क्या होता है, वैपर बनके निकल जाता है, तो जितना जादे surface area होगा, क्या होगा, इप operation उतना जादे होता है, और इसी इप operation का सबसे बड़ा जो effect होता है, वो cooling effect होता है, क्यों? Surround को भी cooling कर देता है, क्या करता है, वो जो भैपर बनके जो भागता है, तो वो energy कहां से लेगा? Surrounding से लिए, कुछ energy, water से, इस particle से ले लेता है, यहां के, तो इसके चलते, temperature जादे होगा, यह temperature यहां से ले लेगा, तो भैपर का formation क्या होगा? जादे होगा तुमारा, दूसरा देखो, कहता है decrease in humidity, अब यहां पर जो होता है, तुमारा यह जो भैपर, जो surrounding में जाता है, तो कितना भैपर जाएगा, वो depend करता है, कि बाहर moisture कितना है, अगर suppose, और जो surrounding में moisture होता है, तो उसकी capacity क्या होता है, fix होता है, जिसको कहते हो humid season, जो बहुत जादे moisture है, तो जब बहुत जादे moisture air में है, तो air की भी capacity होता है, उससे जादे moisture को रख नहीं सकता है, तो अगर moisture जादे हैं बाहर, temperature कितनों बढ़ाओगे, surface area कितनों जादे करोगे, इब operation नहीं होगा, अगर बाहर moisture कम है, तब ही नहीं यह भागेगा, तो बाहर जितना humidity कम होगा, इब operation क्या होगा, जादे होगा, मेरी बास समझ रहे हो, दूसरा देखो क्या करता है, increase in windy speed, आप देखो यहाँ पर wind speed क्या होता है, यह अगर यहाँ पर, air blow जादे कर रहा है, तो क्या होगा, इस surrounding का moisture जो हैं यहां से हटेगा, इसके चलते यह moisture क्या होगा, इब operation जादे होगा तुमारा, कभी कभी देखते हो, क्या होता है, आप खेल के आते हो, और जैसे पंखा के नजदिक बैठते हो, तो आपको cooling आता है, क्या होता है, आपका जो पसीना है, वो भैपर बनके निकलना सुरू करता है, तो पंखा क्या करता हो, वहाँ जो surrounding में जो moisture उसको हटाना सुरू कर देता है, आप कभी कभी देखते हो rainy season में, क्या होता है, कोई भी कपरा को फैला के सुखाते हो, या कभी कभी क्या हो, दो छोड़ पकर के ऐसे हैसे करते हो, या ऐसे हैसे करने से क्या होता है, windy speed, अब ऐसे से करोगे, तो surrounding में जो moisture होटेगा, तापके cloth से क्या होगा है, evooperation बर जाएगा, तो ये तीन चीज़ तुमको याद रखना है, देखो, increase of surface area, increase of temperature, decrease in humidity, and increase in wind speed, ठीक है, अब यहाँ पर देखो क्या कहता है, कि how does evooperation causes cooling, कैसे cooling cause करता है, तो देखो, क्या करता है, the particle of the liquid, absorb energy from the surrounding, क्या करता है, surrounding से temperature को लेता है, heat को लेता है, to regain the energy lost during the evooperation, क्योंकि evooperate होने के लिए, उसको energy चाहिए, तो वो lose करेगा, तभी ने evooperate होगा, तो कहां से लेता है, surrounding से लेता है, जिसके चलते surrounding का temperature क्या होता है, कम हो जाता है, ठीक है, अब देखो, it makes cool surrounding, अब इसी पे देखोगे, बहुत सा question पुटा पूरता है गुमारा, why should you wear cotton cloth ही ने summer, गर्मी के सबह में, अब cotton cloth क्यों पांगते हो, cotton cloth क्या करता है, moisture को, आपके sweating को absorb करता है, absorb करके क्या करता है, बाहर ला देता है, तो जिसके चलते क्या होता है, evooperation rate जादे होता है, तो जैसे evooperation होता है, आपके body से वो heat लेके निखलेगा, तो आपको cool feel होता है, दूसरा देखो क्या करता है, वही रीजन देना है तुमारा अब कोई कंटेनर में आईस रखते हो तो वहां तर टंपरेचर कम हो जाएगा ना सराउंडिंग में टंपरेचर जादे होगा तो वह सराउंडिंग का वाटर क्या होता है वहां पर मौस्टर में कनवट हो जाता है तह bubbies तरीके से देखोगे कि वह होट मानने जादे काम करता है क्यों क्यों कैंकिम क्या होता है हो जब हो 依ाए तो आपका मोस्टर चाप नष्या लगता है तो जब जादे इवरोपरेचर होगा तो उस स्दाडिंग का क्या करेगा टंपरेचर लेक हो भैपर बनके निकल जाएगा जिसके चलते वो room क्या रहता है ठंडा रहता है लेकिन वही देखोगे rainy season में rainy season में क्या होता है moisture content air का जादे रहता है तो cooler आपका काम नहीं करता है क्यों क्यों क्योंकि eave operation हो भे नहीं करता है क्योंकि उस समय क्या होता है humidity humidity बर जाता है जब humidity बरेगा इब operation rate क्या होता है कम हो जाता है ठीक है और हमने जो आपको बताया था कि matter का state जो three आप ही जो पर हो आप solid liquid gas जो आपको NCRT में दिवा है फाइव state देखो यह plasma होता है और दूसरा देखो sorry fourth state और फिप जो होता है Bose Einstein Condensate यह plasma जो होता है तुम्हारा यह क्या होता है आउनाइजड होता है इसमें क्या होता है particle का kinetic energy बहुत जादे होता है यह fluorescent bulb सब जो आता है तुम्हारा helium का यह neon का तो वह plasma है आजकल देखो के plasma TV भी आ गया है तुम्हारा तो इसके बारे में नहीं थोड़ा सब जानना था इस तरीके से देखो के matter का five state हो जाता है तुम्हारा solid liquid gas plasma and Bose Einstein Condensate इसमें क्या करना है आपके NCRT को question को बनाना है ठीक है और clear concept लेना है अब एक भी concept अगर develop कर ले तो तो यह automatic देखो गया आपको उसका answer बनना शुरू हो जाता है इब operation को surface phenomena क्यों कहा जाता है इब operation किस किस चीज़ पर depend करता है तो देख लो ठीक है तो इस तरीके से तुम्हारा यह first chapter खतम हुआ next हम आपको second और आप लोग कम बच्चा जूटते हो जादे बच्चा जूटो और अगर आपको slide अच्छा लगता है तो please आप लोग भी like करो subscribe करो और मित्रों के बीच में भी फैलाओ और थोड़ा सा subscription को ब